नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में, जो कि मैं आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर लेकर आया हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपके रिजल्ट से लेके, जो कि JEE MAINS SESSION 1 हुआ था आपका, उसके अंदर जो है आपका बी आर्किटेक्चर और B.Planning का जो रिजल्ट था वो आना अभी बाकी था, जो कि ऑफिशियली वेबसाइट पर nta की जो JEE MAINS की ऑफिशियल वेबसाइट है jee mains dot N T A dot N I C dot in, उस वेबसाइट पे जो है आपका बी आर्किटेक्चर और साथ में B.Planning के सेशन 1 जो जनवरी में हुआ था एग्ज़ाम, उनका रिजल्ट आ चुका है। कोई भी कैंडिडेट कैसे अपना रिजल्ट देख सकता है उसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपको जो है JEE MAINS की एक वेबसाइट है, जैसे कि आपको लिखना होगा, आपको जेई, JEE MAINS आपको लिखना है JEE MAINS paper 2 result, इतना आपको लिखना होगा। आपके सामने देख सकते हैं आप, ये रिजल्ट आ रखा है, जैसे कि आप देख रहे हैं JEE MAINS 2023 session 1 paper 2 result जो कि यहाँ पे आ चुका है। इसको आप क्लिक करेंगे, आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट पे आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ये वो लिंक है, इसको आप इस पर क्लिक करेंगे आप और यहाँ से जो है आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। इस वाले पेज पर आके आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है जो आपके रजिस्ट्रेशन के समय पे क्रिएट हुआ था, जो आप, आपको मिला था एक, जो कि सबका यूनिक होगा। तो इस तरीके से आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना होगा। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म तिथि है वो आपको यहाँ पे अपना डालना होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पिन होता है जो कि नीचे सेम लिखा आ रहा होता है, ऐसा ही आपको जो है सामने विंडो पे या स्क्रीन पे जो है आपको डालना होता है। इस तरीके से आप इसे डाल देंगे और यहाँ पे आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने आपका जो रिजल्ट है वो ऑफिशियल मतलब ओरिजिनल रिजल्ट जो है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। उससे आप अपने मार्क्स यानी कि परसेंटाइल जो है वो चेक कर सकते हैं, अपने आपके किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स जो है बी आर्किटेक्चर और B.Planning के अंदर आए हैं। आपको पता होना चाहिए या फिर पता ही होगा कि जो सेशन 1 हुआ था JEE MAINS का, जनवरी में एग्ज़ाम हुआ था बीटेक और बीटेक कोर्स के लिए, उसके अंदर आपका एक सीएसई के अलावा जो दो हुए थे वो एक बी आर्किटेक्चर और B.Planning हुआ था। तो उन दोनों के रिजल्ट जो हैं वो कल ऑफिशियली वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब जो है कैंडिडेट अपने रिजल्ट जो है देख सकते हैं, परसेंटाइल्स देख सकते हैं और इस तरीके से वो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई इस साल जो है क्या कट ऑफ जाएगा और कैसा रिजल्ट जो है इस बार जो है कंपटीशन किस लेवल का रहने वाला है। तो इस तरीके से आप अपना रिजल्ट जो है JEE MAINS SESSION 1 paper 2, जिसे आप बी आर्किटेक्चर और B.Planning नाम से जानते हैं, उसका रिजल्ट जो है आ चुका है। कोई भी कैंडिडेट चाहे अपना रिजल्ट देखना तो वो इस तरीके से अपना रिजल्ट देख सकता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।